हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को aim constraint कमांड के बारे में बताऊंगा, उसको किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो ये मेरा एक देखिए इस तरीके का स्ट्रक्चर है। हम लोग इसमें आई को रिग करना सीखेंगे, aim constraint को किस तरीके से हम लोग यहाँ पे आई के लिए यूज़ करते हैं। तो पहले हम लोग जॉइंट्स क्रिएट कर लेंगे और इसका मेंटेन ऑफसेट जो है अनचेक करके इसको अलाइन कर लेंगे जॉइंट्स को, जो हमारा आई बॉल है उसके सेंटर पिवट में, और इसको रीनेम कर लेंगे। लेफ्ट आई का हमारा हो गया जॉइंट और ये हमारा एंड जॉइंट हो गया। उसके बाद हम लोग इस जॉइंट्स को मिरर कर लेंगे। इसके ऑप्शन बॉक्स को ओपन करेंगे तो ये देखिए इस तरीके का सेटिंग रखेंगे और मिरर कर लेंगे। मिरर हो गया। अब उसके बाद हम लोग इसको स्किन बाइंड कर लेंगे। इस जॉइंट्स को सेलेक्ट करेंगे जो हमारा आई बॉल है, और then हमारा जो जॉइंट है उसको सेलेक्ट करके और इसके ऑप्शन बॉक्स में जाएंगे बाइंड स्किन के, और जो मैक्स इन्फ्लुएंस है वन रख लेंगे, क्योंकि हमारी फुल वैल्यू जो है आई बॉल पे ही रहेगी। तो ये देखिए मेरे जो है इस तरीके से आई बॉल जो है मूव हो रही है। अब हम लोग इसको रिग करने के लिए जो मेन हमारा जो दो कमांड यूज़ करते हैं, एक aim constraint होता है और एक पॉइंट कंस्ट्रेंट। तो मैं aim constraint के थ्रू मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो एक कंट्रोलर क्रिएट कर लेंगे और जो कंट्रोलर का सेंटर पिवट होगा वो जॉइंट्स पे रहेगा, और then उसके मेंटेन ऑफसेट को हम लोग अनचेक करके उसके सेंटर पिवट पे लाएंगे एंड उसका जो पोजीशन होगा इस तरीके से होगा। देखिए उसके बाद हम लोग कंट्रोलर इस तरीके से क्रिएट कर लिए, और जो हमारा कंट्रोलर है लेफ्ट का कंट्रोलर और राइट का कंट्रोलर, दो कंट्रोलर हो गए। फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोलर सेलेक्ट करेंगे, जॉइंट सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद aim constraint अप्लाई करेंगे। उसी तरीके से दोनों साइड हम लोग कर लेंगे। तो ये देखिए मेरी आई जो है लोकेट कर रही है, जो मेरा कंट्रोलर है उसको फॉलो कर रही है, एम कर रही है। तो यहाँ पे हम लोग इस कंट्रोलर को यूज़ करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को एम करने के लिए। कंट्रोलर हुआ या व्हाटएवर कोई भी ऑब्जेक्ट होगा, अगर उसको फॉलो करना है तो हम लोग aim constraint यूज़ करते हैं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।